Hello students, welcome back to EduOnline. आइए कंटिन्यू करते हैं अपने unit 2A that is self management skills, और इसके सेशन 2 पर हम डिस्कस कर रहे हैं। सेशन 2 को हमने पार्ट्स में डिवाइड किया है। पार्ट 1 पर हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। And what was that? The importance of the ability to work independently. Independently work करने की जो एबिलिटी है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इस पर हम प्रीवियस पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आई टैब पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हैं वहाँ पर जाकर। इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर देखना चाहिए। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसके पार्ट 2 पर, in which we discuss meaning of self awareness. To work independently it is more important to be self aware. यदि आप चाहते हैं कि आप वर्क इंडिपेंडेंटली कर पाएँ तो आपको अपने बारे में सही से जानना होगा। और कैसे आप जानेंगे, क्या होता है अपने आप को जानना, इस पर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो आइए चलते हैं, जानते हैं meaning of self awareness. So self awareness is the thinking skill that focuses on the ability to work, ability to accurately जज your own performance and behaviour. Means self awareness क्या है? थिंकिंग स्किल है जो इस एबिलिटी पर फोकस करता है कि आप अपने performance और behaviour को एक्यूरेटली जज कर पाएँ, and to respond appropriately to different social situations. और जो डिफरेंट social situations हमारे डे टू डे लाइफ में आती हैं उन्हें आप अप्रोप्रिएटली रेस्पॉन्ड कर पाएँ। So this is known the self awareness. As we are the humans, हम ह्यूमंस हैं, and human is a social animal. हम और सोशल एनिमल होने के कारण social situations भी हमारी डे टू डे लाइफ में पैदा होंगी और उन्हें हमें डील भी करना होगा। And it is just not only the meaning of self awareness. Research shows that self awareness is directly related to both emotional intelligence and success. जो ये self-awareness होती है ये इमोशनल इंटेलिजेंस और सक्सेस से डायरेक्टली रिलेट करती है और ये हमें ऐसे गोल सेट करने में भी मदद करती है जो हम अचीव कर पाएँ। क्यों? क्योंकि यदि आप self-aware हैं, इसका मतलब है कि आप अपने स्ट्रेंथ, अपनी वीकनेस और अपने जो ड्राइव्स हैं, ड्राइव्स मतलब, uh, something which, uh, drive you, drive में जैसे चलाना होता है, जैसे कार को चलाना होता है, आप ड्राइव करते हैं कार को, ऐसे ही हमें भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो ड्राइव करती हैं। वो कुछ ह्यूमन भी हो सकते हैं और कुछ हमारी विचार भी हो सकते हैं, कुछ हमारी इच्छाएं भी हो सकती हैं। तो यदि आप उन्हें जानते हैं कि वो कौन सी ऐसी इच्छाएं हैं जिनके लिए आप काम करते हैं, जैसे मेरी इच्छा है कि मैं एक IT company establish करना चाहता हूं जो बेहतर IT product provide करा पाए। So this is my drive, इसी के लिए मैं, अ, मेहनत करता हूँ, रात दिन काम करता हूँ।
ऐसे ही ये तो मैंने एक ड्राइव आपको बताया, अलग अलग हमारे ड्राइव होते हैं, आपके अंदर भी हो सकते हैं। कोई डॉक्टर बनना चाहता है इसलिए वो पढ़ता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है इसलिए वो स्टडी कर रहा है, तो सबके अपने अपने ये ड्राइव्स होते हैं। तो यदि आप अपने ड्राइव, वीकनेस और स्ट्रेंथ को सही से जानते हैं तो आप ऐसे गोल सेट कर पाएंगे जो आप अचीव कर पाएँ और फिर आप उन्हें अचीव भी कर पाएंगे। And it allows you to guide yourself, और ये आपको अपने आप को गाइड करने में मदद करता है कि आप उन अपॉर्चुनिटीज़ में आगे बढ़ें जो आपके स्किल सेट, आपके प्रेफरेंसेस और आपके टेंडेंसीज के हिसाब से फिट हों। मतलब जो आपके विचारों से मिलता हो, जो आपकी चॉइस है और जो आप कर सकते हैं, ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ पर आगे बढ़ते हैं if you are self aware. और ये यह भी आपके लिए आसान बनाता है कि आप ऐसे लोग या ऐसी situations को आइडेंटिफाई कर पाएँ विच ट्रिगर्स यू, जो आपको ट्रिगर करते हैं और इनेबल करते हैं to anticipate your own reactions, और अपने विचारों का आप अनुमान लगा पाएँ। That is self awareness. So self awareness helps an individual to tune into their feelings as well as to the behaviours and feelings of others. Self awareness केवल हमें अपनी ही भावनाओं के साथ सही से तालमेल बैठाने में मदद नहीं करती है, बल्कि दूसरों की भावनाओं और दूसरों के जो व्यवहार हैं उनसे भी हम सही से तालमेल बैठा पाते हैं if we are self aware. If you are self aware you understand your own likes, dislikes and your strength and weaknesses. और यदि ऐसा है तो आपके जो एक्शन होते हैं वो आपके फिर कॉन्शियस एक्शन होते हैं। आप जो भी काम करते हैं वो ऐसे ही नहीं कर देते हैं। जैसे अभी आपने नोटिस भी किया होगा कि बहुत से व्यक्ति कुछ काम करते हैं, उनसे पूछा जाता है कि आपने ये क्यों किया, तो ऐसे ही कर दिया था। और ऐसे ही करने का क्या मतलब है, कोई भी जब हम काम करते हैं तो we must conscious, हमें उसके लिए कॉन्शियस होना चाहिए। हम क्या कर रहे हैं हमें पता होना चाहिए। कोई भी एक्शन करने से पहले हमें उसको पहले सोच विचार कर लेना चाहिए, then we have to apply that one, तब हमें उसे अप्लाई करना चाहिए। जैसे सपोज अगर आप किसी लाइब्रेरी में बहुत तेज़ी से बात कर रहे हैं और आप देखेंगे कि आपका ध्यान आए कि आपने देखा कि आपके आसपास बच्चे पढ़ रहे हैं, तो आप अपनी आवाज़ को ऑटोमेटिकली एक मॉडरेट लेवल पर ले आएंगे ताकि दूसरों को डिस्टर्ब ना हो। ये कब हुआ? जब आप अवेयर हैं। यदि आप अवेयर ही नहीं होंगे कि आप कहाँ हैं तो आप वो एक्शन नहीं कर पाएंगे। When you are self aware, जब आप self-aware होते हैं, at the time, at the time of stress you know would like to do distract your mind. जब आप self-aware होते हैं तो आप जानते हैं कि जब आपको stress हो तो तब आपको क्या करना है, आपका, आपको अपना माइंड डिस्ट्रैक्ट कर, डिस्ट्रैक्ट करना है उस पर्टिकुलर कंडीशन से। जैसे सपोज आप मैथ सब्जेक्ट से डरते हैं और मैथ सब्जेक्ट से डरते हैं, डरते क्यों हैं? आप उसमें आपने सही से स्टडी नहीं की होगी, आपने उसमें जो कंसेप्ट है वो क्लियर नहीं किए होंगे, इसीलिए आप डरते हैं। बजाय इसके कि आप उसे, अ, के कंसेप्ट क्लियर करें, उस पर हार्ड वर्क करें, आप क्या करते हैं, नर्वस हो जाते हैं और ऐसे ऐसे विचार आते हैं आपको कि आप मतलब पढ़ाई करने की बजाय आप इधर उधर के काम करते हैं, नर्वसनेस फील करते हैं। तो यदि आपके साथ ऐसा है तो नर्वसनेस फील करने से बेटर है कि आप उस समय कोई गेम खेल लें या फिर आप कोई ऐसा काम करें जो आपको माइंड को relax they. But the option is only that you have to do hard work. वो कंसेप्ट जब तक क्लियर नहीं होंगे तब तक आप उससे डरते ही रहेंगे। Knowing your emotional triggers helps you to develop a strategy for remaining calm on those situations. यदि आप अपने इमोशनल ट्रिगर्स को जानते हैं तो स्ट्रेस वाली कंडीशन में शांत रहने के लिए आप अपने लिए एक स्ट्रेटजी डेवलप कर सकते हैं। जैसे अभी हमने एक एग्जाम्पल लिया था कि अगर कभी स्ट्रेस फील कर रहे हैं सब्जेक्ट को लेकर तो आप कोई गेम प्ले कर सकते हैं या कोई भी ऐसा काम जो आपके माइंड को रिलैक्स दे आप कर सकते हैं। तो अलग-अलग situations में आपको क्या-क्या करना है, किन-किन कंडीशंस में, ऐसी स्ट्रेटजी आप अपने लिए डेवलप कर सकते हैं if you are self aware. So remember, self-awareness is important to your own leadership growth and also of your family and team. ये आप ध्यान में रखें कि जो Self-awareness है वो केवल आपकी अपनी लीडरशिप ग्रोथ के लिए ही इम्पोर्टेंट नहीं है, बल्कि आपकी फैमिली और आपकी टीम दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। आपके जो डिसीजंस हैं वो आपकी फैमिली और आपकी टीम को भी अफेक्ट करते हैं, केवल आपको ही अफेक्ट नहीं करते हैं। So, uh, it is important to put the time in for self-awareness. तो ये ज़रूरी हो जाता है कि हम Self-awareness पर थोड़ा टाइम खर्च करें, और इसके लिए आपको यह चीज़ सीखने के लिए आपको किताबों में नहीं मिलेगी। ये केवल मैं जो आपको बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कि ये वीडियो देखने से ही आप सेल्फ अवेयर हो जाएंगे। इसके लिए आपको अपने ऊपर वर्क करना होगा। यह आप किताबों से नहीं सीख सकते हैं। इसके लिए आप आपको प्रैक्टिकल लाइफ जो आपकी है वहाँ से आपको सीखना है। जो आप दूसरों के साथ बिहेवियर करते हैं, जो आप डिसीजंस लेते हैं, जो इंटरेक्शंस आप दूसरे लोगों के साथ करते हैं, उन्हें ऑब्जर्व आपको करना होगा and then you have to conclude. तब आपको कंक्लूजन निकालना होगा कि आप कौन हैं और आप किन situations में किस तरह से बिहेव करते हैं। कुछ क्वेश्चंस हैं जिनसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिनसे आप अपने आप को जानने की कोशिश कर सकते हैं। List three three each of your strength and weakness. कहीं पर भी आप एक डायरी बनाइए, वहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं आपकी तीन स्ट्रेंथ, मतलब किन चीज़ों में आप अच्छे हैं, एंड the weakness, किन फील्ड्स में आप कमज़ोर हैं, कौन सी चीज़ें आपकी वीकनेस हैं और कौन सी आपकी स्ट्रेंथ हैं। इनकी आपको क्या करना है, इनको लिस्ट बनाना है। उसके बाद आपको what do you value most, किस किन चीज़ों को आप सबसे ज़्यादा वैल्यू देते हैं, ये आपको ऑब्जर्व करना है। Diﬀerentiate between what one can और can not do by themselves. इसके बीच आपको डिफरेंशिएट करना आना चाहिए कि, अ, कोई व्यक्ति क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है। What feelings are you more aware of experiencing as compare to others.
Means दूसरों की तुलना में आप किन भावनाओं को महसूस कर रहे हैं। Next, what are your triggers? आपके ट्रिगर्स क्या हैं? Triggers means something which cause to something happen, means ऐसा कोई कारण जो किसी भी uh, घटना के होने के लिए जिम्मेदार होता है, that is called triggers. So mostly जो ट्रिगर्स uh, होते हैं वो निगेटिव और ये आपके uncomfortable emotions होते हैं जो uh, लोगों से या जो सिचुएशन से हमें मिलते हैं। बहुत कम पॉजिटिव ट्रिगर्स हमें मिल पाते हैं। Next, how do you respond under stress? Stress यदि आप फील करते हैं तो उसमें आप किस तरह से रेस्पॉन्ड करते हैं। We discuss under the session stress management skills, apply stress management skills हमारा सेशन वन था, उसमें हमने डिस्कस किया था स्ट्रेस के बारे में। सो स्ट्रेस के समय uh, चलिए उसके लिए आपको उसी वीडियो को आप देखेंगे तो ज़्यादा बेटर वे में समझ पाएंगे। यहाँ पर हम स्ट्रेस को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, तो केवल यहाँ पर हमें क्या देखना है कि स्ट्रेस में आप किस तरह से रेस्पॉन्ड करते हैं, यह अपने आप को ऑब्जर्व करना है। And how do the different role you play in your life make you feel, वो कौन-कौन से रोल्स हैं जो आप अपने जीवन में प्ले करते हैं, like student, best friend, employ, athlete, etcetera etcetera. ये आपको देखना है। ये सम क्वेश्चंस हैं जिनके साथ आप शुरू कर सकते हैं। और the main thing is that you must be aware at every time. आपको हर समय अवेयर रहना, आप क्या कर रहे हैं, आप कहाँ हैं, आपको यहाँ क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अगर आप अवेयर रहना सीख जाते हैं तब ये सारी चीज़ें आप ऑटोमेटिकली लर्न कर पाएंगे। And hope you are now aware the meaning of self awareness. In our next video we will discuss over self motivation, how can we self motivate ourselves.
उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तब वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और यदि आप चैनल पर नए हैं तब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन पर क्लिक करने के बाद ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you for watching EduOnline.